इस वीडियो में आज हम देखेंगे कि पिछले हफ्ते में अलग अलग मीडिया चैनल्स पर एंकर्स ने अपने शो में किन मुद्दों को तवज्जो दी। सबसे पहले देखते हैं कि एनडीटीवी के सीनियर पत्रकार ravish kumar ने किन मुद्दों को ज़रूरी समझा। पहला, किसान आंदोलन ने दिया खेती किसानी की दयनीय हालत पर मंथन का अवसर। दूसरा, क्या आंदोलन करने वालों को फर्जी तरीके से फंसाया जा रहा है? तीसरा, क्या किसानों के मांगे बिना ही सरकार ने बना दिए कृषि कानून? चौथा, मुकदमों गिरफ्तारियों से जूझता किसान आंदोलन। पांचवा, क्या किसान आंदोलन अंदर की बात है? ravish kumar अक्सर अपने शो के जरिए सरकार से सवाल करते हैं। इस बार किसान आंदोलन के मुद्दे पर चर्चा करते दिखाई दिए। अपने शो में वे आंदोलन करने वालों को सरकार द्वारा यूएपीए जैसे एक्ट लगाकर जेल में बंद करने पर जानकारी देते नजर आए।
अब आप इन दो खबरों की हेडलाइन देखिए, दोनों में यही है कि अवैध रूप से नेशनल सिक्योरिटी एक्ट एनएसए लगा दिया गया। अवैध रूप से एनएसए लगाने के कारण यूपी के कफील सात महीना दस दिन जेल में रहे और असम के अखिल गोगोई भी 2009 के एक मामले में अवैध रूप से एनएसए के मामले का सामना कर रहे हैं। कफील खान के मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट और अखिल गोगोई के मामले में गुवाहाटी हाईकोर्ट ने कहा है कि इन पर अवैध रूप से एनएसए लगा है। आप एक दर्शक और नागरिक के रूप में क्या यही चाहते हैं कि कोई किसी पर अवैध रूप से एनएसए लगाकर चलता बने और वो महीनों जेल में सड़ जाए? किसी पर फर्जी धाराएं लगाकर महीनों जेल में बंद कर देना भारतीय पुलिस और प्रशासनिक व्यवस्था का अभिन्न अंग हो चुका है। जो लोग समझते हैं कि उनके साथ नहीं होगा, दरअसल उन्हीं के साथ या उन्हीं जैसों के साथ हो जाता है, ताकि लोग इसके डर से जिंदा लाश बने घूमते रहे।
अब बात करते हैं news 24 के वरिष्ठ पत्रकार Sandeep Chaudhary की और देखते हैं उन्होंने किन मुद्दों को जरूरी समझा। पहला, किसान आंदोलन क्या देश का आंदोलन बन गया है? दूसरा, पुरानी व्यवस्था बरकरार तो फिर विरोध क्यों? तीसरा, दीप सिद्धू गिरफ्तार, लक्खा सिधाना कब तक फरार? चौथा, पीएम मोदी का बातचीत का ऑफर मानेंगे किसान? पांचवा, उत्तराखंड में कुदरती कहर या इंसानी लापरवाही? Sandeep Chaudhary अक्सर अपनी debate में अलग अलग मुद्दों पर चर्चा करते हैं और सरकार के नेताओं से तीखे सवाल भी करते हैं। इस बार वे किसान आंदोलन पर चर्चा करते नजर आए। संदीप ने अपनी debate में कृषि कानूनों को लेकर भाजपा नेता से सवाल किए, लेकिन जब भाजपा नेता अपने जवाब में congress पर निशाना साधते नजर आए तो संदीप ने उन्हें अपनी पार्टी की बात करने को कहा।
कि क्या इस तरह से congress का एक कद्दावर नेता, जिसको ये मालूम नहीं है कि उसके टेन्योर में 90 परसेंट आज 25 साल में साढ़े चार लाख किसान ने हत्या की होगी, उसमें 90 परसेंट से ज्यादा हत्या जो है वो congress रिजीम में हुई होगी।
नहीं, फैक्ट, फैक्ट्स गलत नहीं, तथ्य गलत नहीं बताएंगे।
आज तक जो कृषि बिल
मेरे एक मिनट महेश वर्मा, मेरे शो की खासियत यह है हम आंकड़ों के साथ खिलवाड़ नहीं करते हैं। आप जो आंकड़े बता रहे हैं, दुरुस्त आंकड़ा आपने फरमाया, चार लाख किसानों ने आत्महत्या की है उन्नीस सौ छियानवे से, जब से, एक मिनट सुनिए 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 सुनिए, उन्नीस सौ से नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ने ये आंकड़े इकट्ठा करने शुरू किए हैं।
साढ़े चार लाख, संदीप भाई साढ़े चार लाख,
छियानवे में किसकी सरकार थी, अट्ठानवे से 2004 किसकी सरकार थी, 2014 से 2020 तक के ये आंकड़े हैं किसकी सरकार थी। तो आंकड़े देखिए, मेरे शो में सटीक आंकड़े चलेंगे। 90% आप कहां से कौन सा गणित लगा रहे हैं मुझे समझाइए।
अब बात करते हैं उस मीडिया की जो सरकार की चाटुकारिता करने में व्यस्त है। सबसे पहले बात करते हैं news 18 के पत्रकार amish देवगन की और देखते हैं उन्होंने किन मुद्दों पर चर्चा की। पहला, न्यू india का दम, एलएसी पर चीनी कम। दूसरा, आंदोलन के नाम पर किसका प्रयोग, आंदोलन बहाना मोदी निशाना। तीसरा, गैरों पे करम अपनों पे सितम, आंदोलनजीवी हानिकारक हैं। चौथा, चक्का जाम से बनेगा काम, किसानों का झंडा खालिस्तानी एजेंडा। पांचवा, आंदोलन में विदेशी प्रयोग, रिहाना, ग्रेटा और मिया खलीफा ने किए ट्वीट। amish अक्सर कई अलग अलग मुद्दों पर debate करते नजर आते हैं। इस बार वे किसान आंदोलन के मुद्दे पर debate करते दिखे। इसमें वे क्या कह रहे हैं आप खुद ही देख लीजिए।
क्या आंदोलन के नाम पर देश में कोई बड़ा प्रयोग चल रहा है और क्या आंदोलन को बहाना बनाकर मोदी सरकार पर निशाना साधा जा रहा है? क्योंकि बार-बार एक जैसी घटना होना सिर्फ संयोग नहीं हो सकता। पहले किसी कानून का विरोध होता है, फिर शांतिपूर्ण प्रदर्शन का दावा करके आंदोलन को शुरू किया जाता है। स्क्रिप्ट एक जैसी है और फिर हिंसा का खेल शुरू हो जाता है। शाहीन बाग याद कीजिए, पहले नागरिकता कानून के खिलाफ भ्रम फैलाया गया, दिल्ली से लखनऊ तक तमाम सड़कों पर कब्जा हुआ और फिर करीब दो महीने बाद दिल्ली में हिंसा का खेल खेला गया। इस बार भी पैटर्न, तरीका ठीक वैसा ही है। ना कोई मंडी बंद हुई, ना एमएसपी खत्म हुई, ना कानून लागू हुआ, लेकिन भ्रमजाल फैलाया गया।
अब बात करते हैं news नेशन के पत्रकार दीपक चौरसिया की और देखते हैं उन्होंने किन मुद्दों पर चर्चा की। पहला, बंगाल में बवाल और जय श्री राम। दूसरा, भारत का सख्त एक्शन, बैकफुट पर ड्रैगन। तीसरा, अखिलेश वाणी पर क्यों गुस्से में संत समाज। चौथा, ये कैसी अदावत, पीएम के आंसुओं पर सियासत। पांचवा, पीएम मोदी की अपील से क्या मानेंगे किसान। दीपक चौरसिया की debate hindu muslim जैसे मुद्दों पर ही फोकस होती दिखती है। वे बंगाल में जय श्री राम के मुद्दे पर बात करते नजर आ रहे हैं। देखते हैं वे इस मुद्दे पर क्या कहते नजर आए।
खुद को सेक्युलर दल साबित करने के लिए क्या जय श्री राम नारे पर चिढ़ना जरूरी है? बंगाल की सियासी महाभारत में छिड़ी ये बहस अब दिल्ली तक पहुंच गई। दरअसल दिल्ली के मंगोलपुरी में रिंकू नाम के युवक की नृशंस हत्या कर दी गई। परिवार वाले दावा कर रहे हैं कि उनके बेटे की हत्या इसलिए की गई क्योंकि वो रामकाज अभियान से जुड़ा हुआ था। इस मामले में पांच आरोपियों की गिरफ्तारी हो चुकी है।
हत्याकांड पर सियासी बयानबाजी से लेकर विरोध प्रदर्शनों का दौर तेज है। उधर बंगाल में ममता और उनकी पार्टी जय श्री राम के जयघोष पर रार ठाने बैठी है। आज मुर्शिदाबाद में bjp की रथ यात्रा तक रोक दी गई।
असल मीडिया और godi media में फ़र्क हम आपको दिखाते रहेंगे। अब इन दोनों में से आपको किसको चुनना है, इसका चुनाव आपको करना है। Punjab today report.
If you like our channel, please subscribe and to get notifications about news, please click the bell icon.